अटेंडेंस कौन लेगा?
Teachmint.
पेपर कौन चेक करेगा?
Teachmint.
तो हम क्या करेंगे?
आप बस बच्चों का सिलेक्शन कराइए सर, बाकी सब Teachmint कर लेगा।
हम्म।
चाहे जैसी भी जरूरत हो, Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
जय हिंद। देखिए, आज के इस वीडियो में हम तीन टॉपिक पे बात करने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक की जो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का लास्ट डेट है उसको एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं, ठीक है। सेकंड टॉपिक ये है कि आपका एग्ज़ाम डेट एक्सटेंड किया जाएगा, मतलब एग्ज़ाम डेट पोस्टपोन किया जाएगा कि नहीं, ठीक है, इस टॉपिक पे बात करेंगे। और थर्ड सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर एग्ज़ाम आपके दिए गए डेट पे होता है तो आपके एडमिट कार्ड या बाद में भी अगर पोस्टपोन्ड भी होता है तो एडमिट कार्ड आपके कब तक मिल जाएंगे, इन सभी चीज़ों पे आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं कि अभी आपके एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने की जो लास्ट डेट है वो है 15 अप्रैल 2021, यानी 15 अप्रैल 2021 तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। वहीं एग्ज़ाम डेट की बात करेंगे तो एग्ज़ाम डेट आपका 15 जून से 20 जून है, ठीक है, 15 जून से 20 जून है, ठीक है। तो देखिएगा, आपका जो बोर्ड एग्जामिनेशन के डेट थे पंचायत चुनाव की वजह से एक्सटेंड कर दिए गए हैं, ठीक है। तो ऐसे में आपका जब अब जो, जो है बोर्ड एग्जामिनेशन होगा वो 8 मई से आपके स्टार्ट हो जाएंगे और 8 मई से लगभग लगभग मान के चलिए 20 मई तक आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं, ठीक है। तो 8 से 20 मई तक आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं, ऐसे में मात्र आपको 25 दिन मिल रहा है। तो ऐसे में ये संभावना बन रही है कि आपका जो एग्ज़ाम डेट है 95% नहीं पोस्टपोन्ड किया जाएगा और 5% चांसेस है कि डेट को एक्सटेंड कर दिया जाए या डेट को पोस्टपोन्ड कर दिया जाए। कौन से डेट? आपके एग्जामिनेशन डेट जो कि 15 जून से 20 जून है, और एक्सटेंड भी होंगे तो ज़्यादा नहीं होंगे, मात्र पंद्रह से, पंद्रह से 20 दिन एक्सटेंड होंगे, इससे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं होंगे, ठीक है। तो ये संभावनाएं बन रही हैं। बाकी देखिए, टाइम आपको मिल जा रहा है 20 से 25 दिन का, इसलिए 95% चांसेस है कि आपके डेट एक्सटेंड नहीं होंगे एग्जामिनेशन की। वहीं अगर आप बात करेंगे कि फॉर्म भरने की लास्ट डेट की, तो फॉर्म भरने की लास्ट डेट एकदम हर साल एक्सटेंड की जाती है। जो आपका फॉर्म भरने का लास्ट डेट होता है वो जो है अंतिम डेट तक जाते जाते एक महीना और बढ़ा दिया जाता है, नहीं वन मंथ और एक्सटेंड कर दिया जाता है। तो इस बार भी चांसेस है कि आपके लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया जाएगा। हालांकि अभी कोई ऑफिशियल नोटिस इस पे नहीं आई है, इसलिए अगर आप फॉर्म अगर आपको एग्जामिनेशन देना है, मतलब एग्जामिनेशन को लेकर के आप सीरियस हैं, आप पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं, तो आप चांस मत लीजिएगा। 15 अप्रैल 2021 से पहले फॉर्म को फिल कर लीजिए ताकि आपको कोई समस्या का सामना न करना पड़े, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो कि आपके फॉर्म भरने के लास्ट डेट के बारे में थी। अब चलिए बात करते हैं एडमिट कार्ड के बारे में कि जो बच्चे फॉर्म भर चुके हैं अब तो वो सीधे एडमिट कार्ड के बारे में ही सोच रहे होंगे कि कब तक उनको एडमिट कार्ड मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं बताऊं, आपके एग्जामिनेशन से 10 से 10 दिन या एक हफ्ते पहले आपका जो एडमिट कार्ड होता है वो मिल जाता है। कहने का मतलब अगर 15 जून से एग्ज़ाम्स हैं तो आपके जो कि जून के पहले वीक में यानी फर्स्ट वीक में आपको एडमिट कार्ड आपका मिल जाएगा। तो इतनी बातें थी, इतनी चीज़ें थी जिस पे आपको हमें क्लियरिटी देना था इस वीडियो के माध्यम से। साथ ही आप अगर हमारे पॉलिटेक्निक श्योर सीरीज़ में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, जिसमें ये गारंटीड है कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन तक का पूरा आपको जो है गारंटी दिया जा रहा है, ठीक है, उसमें श्योर सीरीज़ में पार्टिसिपेट करने के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है ये श्योर सीरीज़। इसमें काफ़ी कुछ चीज़ें आपको मिलने वाली है, टेस्ट सीरीज़ भी आपको इसमें मिलेगी, ठीक है। और उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है, जाकर के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। और आपके एग्जामिनेशन के बाद से क्लासेस हम श्योर सीरीज़ की स्टार्ट कर देंगे और वो क्लासेस आप अटेंड करके गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक में सीधे एडमिशन ले पाएंगे। मतलब वो क्लासेस कराने के बाद आपको हंड्रेड अप्रॉक्सीमेटली हंड्रेड क्वेश्चंस जो है आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। वो हंड्रेड क्वेश्चन जो आपके पॉलिटेक्निक 2021 के एग्जामिनेशन में आने वाले हैं। तो बस इतनी सी बात थी जो कि हमें आज के इस वीडियो में क्लियर करनी थी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।